वहीं Meerut बिक योगी कार्यक्रम में पहुंचे Mohan Bhagwat. मंच पर Mohan Bhagwat का इस समय भव्य स्वागत। गौ आधारित जैविक कृषि को बढ़ावा देने पर यह कार्यक्रम है। Meerut की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे जहां पर इस समय Mohan Bhagwat पहुंचे हुए हैं और वहां पर कार्यक्रम में शामिल हुए हैं। देखिए, Mohan Bhagwat कार्यक्रम में पहुंचे, वहां पर मंच पर इस समय गौ आधारित जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है।
निगम, जैनागम वगैरह सब जो हुआ है, तथागत के काल तक का सब तत्वज्ञान, ये सारा तत्वज्ञान ऐसा क्यों बना, उसका कारण हमारे खेत और जंगल है। तथागत ने महल में बैठकर ये चिंतन नहीं किया, उन्होंने तपस्या की, बोधि प्राप्त हुई उनको वृक्ष के नीचे, सीमेंट के स्लैब के नीचे नहीं मिली। वहां हमने जीवन का अनुभव लिया, वहां हमने प्रकृति का निरीक्षण किया, वहां हमको साक्षात्कार हुआ कि दिखती अलग अलग है लेकिन हम और वो जुड़े हैं, एक ही तत्व के अलग आविष्कार है। हमको मिलकर ही चलना है क्योंकि हम एक दूसरे पर निर्भर हैं। और इसलिए भगवद्गीता जैसे तत्वज्ञान के ग्रंथ में भी पर्जन्य का वर्णन है, सृष्टि चक्र का वर्णन है और कहा है कि इसको खंडित करने वाले महापाप के भागी है। कहा है, प्रत्यक्ष कहा है। और हमारे जीवन में जो कुछ भद्र है और भारत की प्रतिष्ठा सारे दुनिया में जिन बातों के लिए है, वह सारी की सारी बातें हमारे उन तरीकों से और उस ज्ञान निधि से जो जंगल और खेतों से निकला हमारे पास आई है। तो इसका मतलब क्या हम अभी कार में बैठना, विमान में बैठना छोड़ दे और बैलबंडी से चले, ये नहीं मेरा मतलब है। लेकिन शाश्वत जो अंश है, जो सदा सर्वदा मानवता के लिए आवश्यक है, उसका आज के काल में कैसा प्रकटीकरण हो, ये सोच के प्रयोग करने पड़ेंगे। और इसलिए इस प्रयोगों को प्रोत्साहन देने वाला किसान संघ है। तो क्या उसके आधार पर परिवर्तित व्यवस्था का एक सपना, उसको साकार करना।
ये हम करेंगे सब क्षेत्रों में तो भारत दुनिया को जो देना चाहता है, जो दुनिया चाहते भारत से मिले और जो देना दुनिया को भारत का कर्तव्य होता है आज की स्थिति में, वो करने के लिए सक्षम होगा। और इसलिए जो कार्यकर्ता यहाँ पर आए 426, वो केवल किसान संघ के कार्यकर्ता है और प्रचार प्रसार करते, आंदोलन करते, ऐसा नहीं। किसान संघ जिस विचार पर चलता है उसको जीना उन्होंने प्रारंभ किया है। वो स्वयं कृषि करते हैं, जैविक कृषि, गौ आधारित कृषि करते हैं। उनके अनुभव मैंने सुने।